Nirbhaya सामूहिक दुष्कर्म के दोषी मुकेश कुमार की अर्जी पर दिल्ली हाई कोर्ट में सुनवाई शुरू हो गई है। दोषी मुकेश ने डेथ वारंट पर रोक लगाने की मांग की है। मुकेश ने कहा है कि उसकी दया याचिका अभी राष्ट्रपति के पास लंबित है, इसलिए डेथ वारंट को रद्द कर दिया जाए। सुनवाई के दौरान दिल्ली ए एस जी और दिल्ली सरकार के वकील ने कहा कि निर्भया के दोषियों को बाईस जनवरी को फांसी नहीं दी जा सकती है। राष्ट्रपति द्वारा दया याचिका पर फैसला देने के बाद दोषियों को चौदह दिन का वक्त देना होगा। मुकेश की ओर से वरिष्ठ वकील रिबाका जॉन मुकदमा लड़ रही है। बता दें आपको कि बीते मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की पीठ ने मुकेश की क्यूरेटिव याचिका खारिज कर दी थी। अठारह दिसंबर को तिहाड़ जेल अथॉरिटी ने सभी दोषियों को नोटिस जारी किया है। नोटिस में कहा गया कि आप चाहें सात दिन के अंदर दया याचिका दाखिल कर सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान दो दोषियों की ओर से कहा गया कि उनके केस को सही पैरवी नहीं मिली है, इसलिए इस पर भी गौर किया जाना चाहिए। मुकेश की वकील रिबाका जॉन ने कहा कि सात जनवरी को ट्रायल कोर्ट की ओर से पारित आदेश अभी तक तामील नहीं हो सका है। अगर हम अठारह दिसंबर के आदेश पर दया याचिका दायर करने के लिए सात दिन का नोटिस देते तो पच्चीस दिसंबर को ये समाप्त हो जाता, लेकिन एमिकस को दोषी से मिलने की अनुमति तीस तारीख को दी गई और दोषी ने तुरंत बताया कि वो एक क्यूरेटिव फाइल करने का इरादा रखता है। बता दें आपको कि सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री से कागजात मिलने के बाद दो दिन के अंदर क्यूरेटिव याचिका दाखिल की गई। क्यूरेटिव याचिका खारिज होने के बाद दया याचिका दायर करने के लिए हमने एक दिन भी इंतजार नहीं किया। मैं राष्ट्रपति से आवेदन पर विचार करने के लिए कह रही हूँ। दया याचिका राष्ट्रपति का संवैधानिक कर्तव्य है और ये कोई अनुग्रह का काम नहीं है। इस पर हाई कोर्ट ने कहा, आपकी अपील अप्रैल दो हज़ार सत्रह में खारिज कर दी गई थी, तब भी आपने ढाई साल तक इंतजार किया। एक समीक्षा याचिका तक दर्ज नहीं की, कोई क्यूरेटिव भी फाइल नहीं किया। आपको ये दाखिल करने से क्या रोका गया? कोर्ट ने कहा था कि कोई डेथ वारंट जारी होने तक दया याचिका दायर करने का इंतजार क्यों करेगा। दोषी को कोर्ट जाने के लिए मुकम्मल वक्त दिया गया है। S P N nine news room से श्रुति की रिपोर्ट।